Hello and welcome to all dear students, आप सभी का ढेर सारा स्वागत है इस प्यारे से छोटे से जेनरिक session में, जहां पर आप सभी लोगों के लिए मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात लेकर आया हूं जो कि आप सभी लोगों को बहुत परेशान भी करती है कि भाई रिवीजन कैसे करें, तरीका क्या होना चाहिए रिवीजन का, किस प्रकार से हम 100% इफेक्टिव वे में चीजों को कवर कर पाएं जब एग्जामिनेशन सामने हो। इस चीज को आज के session में करेंगे कवर, लेकिन इससे पहले कि इसको स्टार्ट करें आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी कि session को शेयर कीजिए जहां हो सके, फेसबुक, WhatsApp, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, जिस ग्रुप में हो ये लिंक शेयर कर दो ताकि सबको हेल्प मिल पाए। साथ ही साथ आप इस session को लाइक जरूर कीजिएगा अगर आपको अच्छा लगे और चैनल Subscribe करना ना भूलें। आइए आज जानते हैं कुछ ऐसे तरीके जिससे कि हम बेस्ट वे में चीजों को Revise कर सकते हैं। तो क्या वो तरीके हो सकते हैं, उसका आज एक मैं छोटा सा आपको कुछ उदाहरण दूंगा। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको क्या करना है कि आपको अपने जो स्टडी मटेरियल हैं उनको ऑर्गेनाइज्ड रखना है। ऑर्गेनाइज्ड का मतलब मैं आपको एक बहुत सिंपल उदाहरण बताता हूं। जब शुरू शुरू में मैं तैयारी करता था तो मेरे पास रफ शीट्स बनाते हैं हम लोग, नहीं कॉपी, एक वो बंडल स्पाइरल कॉपी ले ली, उसको रफ कॉपी बोलते हैं, या फिर प्रैक्टिस करते हैं तो वो एक कॉपी बना लेते हैं जिसमें सारे सब्जेक्ट को सॉल्व करते हैं। Reasoning भी डाल दिया जी, मैथ्स भी ले लिया इसी में, इसी में इंग्लिश भी चल रहा है, इसी में करंट अफेयर्स जी है। और हमें उस समय ये लगता है कि हमें याद रहेगा जो हम इस पर कर रहे हैं, लेकिन आप उसको जब उस कॉपी को खत्म हो गई, मान लो उसको एक महीना बाद आप उठा रहे हो, तो आपको वो कॉपी एकदम समझ में नहीं आएगी कि भाई ये इसमें किया क्या है मैंने, मेरे को नहीं समझ में आ रहा है। एक तो रफ कॉपी के नाम पर ऐसा रफ किया है कि समझ ही में नहीं आ रहा है। तो बहुत एक उदाहरण है, ऐसे बहुत हो सकते हैं। ये आपको ऑर्गेनाइज्ड वे में रखना है। जो नोट्स आप बनाते हो, शॉर्ट नोट्स बनाते हो, टॉपिक वाइज, सब्जेक्ट वाइज बनाया करो ताकि आप लोगों को क्लैरिटी रहे कि आपके मटेरियल में क्या है। मैं अ, थोड़े दिन बाद लोगों को लगा, मतलब लोगों को मुझे भी पहले लगता है ये क्या लड़कियों वाली चीज करते हैं ये लोग यार, स्टिकी नोट्स चिपका चिपका के, लेकिन वो इतना फायदेमंद है कि आपको तुरंत पता चल जाता है इस पेज पर मैंने ये लिखा है, स्टिकी नोट्स बहुत बढ़िया चीज है ये, अगर आपने नहीं यूज किया एक बार करना, आपको एक एक पेज पे क्या क्या है एक छोटा ब्रीफ मिल जाता है और सीधे आप वहीं जाते हो। पहले मुझे लगता था ये लड़कियां ज्यादा करती हैं, ये लड़कों से तो हो नहीं पाएगा, लेकिन जब फेल होल होता है ना आदमी एक आध बार तो उसको समझ में आता है, ये भी करके देखते हैं और उसका अच्छा परिणाम आता है, पता चलता है, ऑर्गेनाइज रहता है पूरा डेटा। तो इन मामलों में लड़कियां वाकई हमसे बहुत आगे हैं और उनसे सीखने की जरूरत है। तो एक तो ये करो कि आप बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से अपने ऑर्गेनाइज नोट्स रखो, है ना। अब वो रिसोर्सेज जो इसमें हैं वो क्या-क्या हो सकते हैं, सब्जेक्ट के नोट्स हो सकते हैं, पीवाईक्यूज हो सकते हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चंस हो सकते हैं, ये सारी चीजें आप बना सकते हो। दूसरा, आप बड़ा बड़ा रिवीजन एक ही बार सब लेके मत उठो। रिवीजन आपको छोटे छोटे मैनेजेबल चंक्स में करने हैं। ऐसा नहीं कि एक ही दिन में सब निपटा देंगे सर, एग्जाम आने दीजिए बस, एक दिन जीए उठाएंगे सब रट देंगे, एक दिन reasoning बना सब सॉल्व कर देंगे, ऐसे नहीं होता है। आप कंपटीशन में हो, आप स्कूल में नहीं हो, कॉलेज में नहीं हो। आपको छोटे छोटे भागों में रिवीजन करना और लगातार करना है। ये नहीं एक दिन पूरा पढ़ लिया दूसरे दिन कुछ नहीं पढ़ रहा है। आपको सेक्शन डिवाइड करके उसका इस्तेमाल करना है। यही लिखा भी है इसमें कि आपको अपने टाइम को मैनेज करते हुए थोड़े थोड़े चंक्स में अपने रिवीजन को डिवाइड करने की आवश्यकता है, रादर एक ही बार सब Revise कर लें। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। इसके अलावा एक्टिव रिकॉल टेक्निक्स, देखो अब इसमें जो टेक्निक्स लिखी हैं कि आप पढ़ो, नोट्स बनाओ और टेस्ट दो ताकि आप याद रखो। एक और इसमें जोड़ लेना आप, एक सबसे अच्छी टेक्निक है लिसनिंग टेक्निक। अगर आप सुनते अच्छा हो ना तो आपसे बेहतर कोई लर्नर नहीं है। If you listen properly you can learn anything. तो लिसनिंग कैपेसिटी बढ़ाइए, सुनने की क्षमता बढ़ाना शुरू कीजिए। और सुनने की क्षमता किसकी? अपने आप की, क्योंकि पढ़ आप रहे हो तो सुनना आप ही को है, है ना। तो जब आप पढ़ो तो बोल के पढ़ो, कोई भी चीज पढ़ते हो तो बोलो। मतलब अगर मैं चिल्ला रहा हूं और अगले को लग रहा है ये पागल है तो उसको हंसने दो, अच्छा है। और कोई हंसने का, हंसाने का काम कर रहे हो आप इस जीवन में, हंसाने के लोग पैसे ले रहे हैं अभी, ठीक है, तो ठीक है, उनको ऐसा लगने दो कि आप क्या ही ये पागल की तरह चिल्लाता रहता है, लेकिन आप बोल के पढ़ो। इसका साइंटिफिक रीजन है कि सबसे पास वाली जो कान है वो आपकी है, और आप जब बोलते हो तो आप सुनते हो तो आपका ब्रेन एक्टिवली एक वर्क कर रहा होता है, तो वो चीजों को ग्रैब करता है। इसलिए बोलते हुए पढ़ना चाहिए। बचपन में बहुत थप्पड़ गिरे होंगे इसके लिए, इसीलिए गिरे थे। आज इसका आपको आभास भी हो सकता है, जब आप बोलते हो तो आपको अच्छे से सुनाई देता है और समझ में आता है, और आप किसी को अच्छे से सुनते हो तो भी आपको समझ में आता है, ठीक है। लिसन टेक्निक को बढ़ाइए, लिसनिंग टेक्निक को बढ़ाइए। इसके अलावा जब कुछ बहुत बड़ी चीज हो और आपको लगता है कि मुझे एकदम से याद नहीं हो रही, चिल्ला के भी, तो एक बार चिल्ला लो। और थोड़ा एडवांस टेक्निक, गाना बना लीजिए, एक मोबाइल फोन आ गया, रिकॉर्ड कर लीजिए, अपनी आवाज में सुनते रहिए उसको। हंड्रेड परसेंट कुछ दिनों बाद वो ऑटोमेटिकली आपके ब्रेन में फिट हो जाएगी, और जब भी इससे कुछ भी आएगा आपके दिमाग में फटाफट वो गाना बाहर आएगा और आप इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हो, उससे रिलेटेड जो भी सवाल पूछा जाए। तो भैया ये सब कुछ टेक्निक्स हैं जिससे आप चीजों को याद कर सकते हैं। अपने स्टडी मेथड को थोड़ा मिक्सअप कीजिए। कैसे मिक्सअप करना है, एक ही मेथड पे मत रहिए।
अलग अलग टेक्निक सीखिए। कैसे? जब मान लीजिए कि मैंने reasoning में आपको एक फॉर्मूला बताया कि भाई इससे सवाल तेजी से सॉल्व हो जाएगा, बहुत बढ़िया। उससे पहले आपको एक सवाल करने का, वही सवाल करने का पांच मिनट लगता था, मान लेते हैं एक जस्ट एग्जाम्पल, या फिर मान लीजिए दो मिनट लगता था। मैंने एक टेक्निक बना बता दी जिससे एक मिनट लगने लगा। फिर आपने देखा यार ये तो ठीक है, लेकिन जब आप सॉल्यूशन में गए तो वहां point three seconds, thirty seconds या not three seconds, thirty second में सॉल्व करने का भी तरीका दे रखा है उसने। तो अपने टेक्निक्स को और बढ़िया बनाए, इनकॉर्पोरेट कीजिए नई चीजों को अपने अंदर, ताकि आप अच्छा कर पाए जब आप रिवीजन कर रहे हो, फास्ट रिवीजन हो पाए, एक्यूरेट रिवीजन हो पाए। वरना लेंदी रहेगा चीज तो लेंदी रिवीजन में भी जाएगा। फिर छोटा करते चले जाओ समय के साथ, इससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। और ब्रेक लेना सबसे ज्यादा जरूरी है। मतलब मैं हमेशा कहता हूं यार, हम हमारा दिमाग ऐसा है कि सिर्फ एक ही चीज बार बार उससे कराओगे, एक ही लगातार, मशीन खराब हो जाती है यार, फिर तो हमारा दिमाग है, है ना। तो ब्रेकडाउन आएगा, और ब्रेकडाउन आएगा तो वो मेंटल ब्रेकडाउन होगा और फिर बहुत मुश्किल हो जाती है उससे उभर पाना। इसलिए ब्रेक्स आर मैंडेटरी, रिक्वायर्ड नहीं, मैंडेटरी हैं। इनको ले, बीच में आप you know हो सकता है एक घंटे का ब्रेक लीजिए, दो घंटे का ब्रेक लीजिए, जैसा आपका कैपेसिटी है। आप कुछ मूवी देखना चाहते हैं मूवी देख लीजिए, कुछ फन एक्टिविटी करना चाहते हैं, कोई बॉडी का एक्सरसाइज करना चाहते हैं कीजिए, लेकिन ब्रेक होने चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट है refreshment is a must, mandatory part है, इसलिए इसको जरूर करें। ये डिपेंड करेगा, देखिए 45 से 60 मिनट मैंने लिख दिया, ये डिपेंड करता है अपने ऊपर कि हम कितना करना चाहते हैं और कितना नहीं करना चाहते हैं। इट डिपेंड्स अपॉन अस। मैं तो इतना कहता हूं, इतना जानता हूं। अब ये कुछ ऐसे बातें हैं जो आप तक मैं पहुंचा तो रहा हूं, लेकिन इसको आपको इंप्लीमेंट भी करना है। और lastly, practice, practice and practice. जितना प्रैक्टिस करोगे आप उतना ही अच्छे होते चले जाओगे समय के साथ। So do practice a lot. ढेर सारे क्वेश्चंस जिस जिस सब्जेक्ट के आपको नहीं आते उनको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, उनको समझने की कोशिश कीजिए, जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो, टाइम मैनेजमेंट अच्छा हो, स्पीड बढ़े और एक्यूरेसी भी आए साथ में। तो ये सारी चीजें प्रैक्टिस से ही हो सकती हैं और कोई दूसरा चारा है नहीं। और याद रखिएगा, revision is the process and it is important to be patient. Patient आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि एक, ये एक प्रक्रिया है। जैसे आपका जीवन पैदा होते ही 20 साल का होने का नहीं है, एक प्रक्रिया है, वैसे ही बढ़ता है आदमी, वैसे ही रिवीजन भी एक प्रक्रिया है, इसके साथ चलना पड़ता है आपको। और इसके साथ जुड़े रहना पड़ता है, परसिस्टेंट भी बनाना पड़ता है, परसिस्टेंट होना भी जरूरी है। So you have to be patience, you have to be always persistent in this term, बहुत इंपॉर्टेंट है। कीप प्रैक्टिसिंग, जितना हो सके सॉल्व करते रहिए सवालों को। Stay organised physically, mentally, and don't be afraid to ask from help for help. कभी भी शर्माइए मत किसी से डाउट पूछने, किसी से हेल्प मांगनी है, टीचर से हो, पेरेंट्स से हो, कलीग से हो, मांग लीजिए। शर्माने से सिर्फ घाटा है, फायदा उसमें कुछ भी नहीं है। तो हेल्प अगर आपको चाहिए, you just ask if you need it, right. So ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैंने लास्ट में आपको बता दी है, इसी का आप प्लीज पालन कीजिए। बाकी आपके टीचर्स आपके साथ हमेशा हैं, चाहे वो यशी मैम हो, अंकित सर हो, प्रबल सर हो या फिर मैं, आप लोगों को हर दिन ये दो सेशंस मिलते रहेंगे जिससे कि आप लोगों को ढेर सारी चीजें सीखने को मिलेंगी। इसके अलावा Embibe ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं आप, यहाँ से अब जल्दी ही क्लासेस लाइव होंगी, लेकिन प्रैक्टिस टेस्ट जब तक आप दे सकते हो, so download the app now, as well as आप हम लोग के साथ टेलीग्राम के इस नाम या फिर इस लिंक या फिर स्कैन के साथ जा सकते हो। यहाँ से आपको क्लासेस के लिंक्स और पीडीएफ्स टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। उम्मीद करता हूं आपने रिवीजन की ये स्ट्रैटेजी समझी होगी और इसको इंप्लीमेंट भी करेंगे। ऐसे और सेशंस के लिए keep imbibing, we believe in you.